नमस्कार, स्वागत है आपका DTV_BHARAT में और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जनता दरबार स्थगित हो जाना चाहिए, ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ये मांग पूर्व मुख्यमंत्री jitan ram manjhi कर रहे हैं। क्या है पूरी खबर हम आपको विस्तार में बता देते हैं। दरअसल आज मुख्यमंत्री का जनता दरबार लगा है, सोमवार को लगता है, और यहाँ पर अब छह कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं जो कि रोहतास और सासाराम से आए हैं, जो कि एक बड़ी खबर है। और इसी पर अब मांग कर दी है jitan ram manjhi ने कि इनका जो जनता दरबार है वो स्थगित हो जाना चाहिए। आपके स्क्रीन पर एक ट्वीट चल रहा होगा, वो ट्वीट jitan ram manjhi ने किया है और लिखा है नीतीश कुमार के लिए, उन्होंने कहा है कि बढ़ते हुए कोरोना संक्रमण को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से आग्रह है कि जनता दरबार कार्यक्रम को फिलहाल स्थगित रखा जाए, राज्य हित में ये कारगर फैसला होगा। तो jitan ram manjhi ने ये एक तरीके से मांग कर दी है, जनता दरबार को स्थगित कर देना चाहिए, क्योंकि अब कोरोना का सिलसिला बढ़ता चला जा रहा है। केंद्र सरकार ने भी कसम, अ, एक तरीके से कमर कस ली है और साथ साथ बिहार सरकार ने भी कमर कस ली है कोरोना के लिए। कोरोना का सिलसिला बढ़ रहा है, केसेस बहुत ज्यादा बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, कोरोना विस्फोट हो रहा है और अब जनता दरबार से छह कोरोना पॉजिटिव मिलना कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी खबर आती है, बड़ी बड़ी बात हो जाती है, क्योंकि कोरोना के समय में भी मुख्यमंत्री का जनता दरबार चल रहा है, ये सवाल उठ रहा है क्यों। और इसी पर jitan ram manjhi ने ये मांग कर दी है कि जनता दरबार को भी स्थगित कर देना चाहिए। तो यहाँ दो बातें निकलकर सामने आ रही है कि वो नॉर्मली मांग कर रहे हैं कि स्थगित हो जाना चाहिए क्योंकि कोरोना का सिलसिला है, इतनी भीड़ लगेगी, कोरोना और फैलेगा, कोरोना विस्फोट होगा। और दूसरी बात ये नजर आ रही है कि jitan ram manjhi एनडीए से कटते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि इस तरीके से jitan ram manjhi मुख्यमंत्री के हित में नहीं बोल रहे, अलग तरीके से बोल रहे हैं। यहाँ दो तरीके की बातें देखा जा सकती है और यही सवाल उठ रहा है कि jitan ram manjhi अब एनडीए से कटते हुए नजर आ रहे हैं। इससे पहले भी jitan ram manjhi कई बयान दे चुके हैं और एक बयान उन्होंने ये भी दिया था जब उन्होंने अपने विधानसभा क्षेत्र के लिए पैसे मांग रहे थे वो, और बिहार सरकार के मंत्री जो उनमें बिहार सरकार के मंत्री उनके बेटे, बेटे जो है संतोष मांझी, उनसे उन्होंने कहा था, सामने आके कहा था कि वो सब कुछ देखेंगे, पैसे मुख्यमंत्री दे दे, ऐसा उन्होंने कहा था, मांग किया था अपने विधानसभा क्षेत्र का विकास करने के लिए। तब उन्होंने एक धमकी दी थी कि वो एनडीए छोड़ देंगे अगर मुख्यमंत्री पैसा नहीं देते हैं, फंड नहीं देते हैं, ऐसा कहा था jitan ram manjhi ने, बयान दिया था। और अब jitan ram manjhi कहीं ना कहीं कटते हुए नजर आ रहे हैं। इन दिनों jitan ram manjhi का एक बयान भी काफी चल रहा था, सियासी माहौल गर्मा गया था जब jitan ram manjhi ने एक बयान दे दिया था पंडितों को लेकर, एक तरीके से गाली दे दी थी, टिप्पणी कर दी थी, तब भी कई सवाल उठे थे। एनडीए में फूट दिख रही थी, बीजेपी अलग हो गई थी, बीजेपी और हम एक दूसरे के आमने सामने नजर आ रहे थे, जबकि सभी गठबंधन में है, लेकिन फिर भी दोनों अलग नजर आ रहे थे, तब भी सवाल उठ रहा था और jitan ram manjhi कटते हुए नजर आ रही थी, क्योंकि बीजेपी हमलावर थी हम पे और हम भी हमलावर थी jitan ram manjhi पे काफी बयानबाजी छिड़ी थी और दोनों अलग नजर आ रहे थे। तब भी ये मामला उठा था कि jitan ram manjhi कटते हुए एनडीए से नजर आ रहे हैं। उन्होंने ब्रह्म भोज भी करवाया था, हालांकि इसके लिए माफी भी मांगी थी, लेकिन इस पर जनता की, इस पे नीतीश कुमार की ओर से कुछ भी नहीं बोला गया था ज्यादा। और अब जिस तरीके से जनता दरबार में छह कोरोना पॉजिटिव मिले हैं, ये एक बड़ी बात हो जाती है और इसी पर jitan ram manjhi ने मांग कर दी है इसको स्थगित करने की। तो ये बड़ी बात कहीं ना कहीं हो रही है, क्योंकि एनडीए से कटते हुए नजर आ रहे हैं। जनता दरबार को स्थगित करने की बात कहकर वो एनडीए से कटते हुए नजर आ रहे हैं jitan ram manjhi, क्योंकि एनडीए के अंदर बीजेपी, जेडीयू, हम, वीआईपी, ये चार है। और इसके बाद जब एनडीए में ही रह के वो ऐसी बातें कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये सवाल तो खड़ा कर ही रहा है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। इसी के साथ देखते रहिए DTV_BHARAT। धन्यवाद।